आज हम बनाएंगे मेथी पत्ते से लच्छेदार पराठा, जो कि बनाना बहुत आसान है और खाने में भी बहुत टेस्टी लगता है। और आप अगर इस तरीके का methi Ke LachhedarParatha नहीं बनाए हैं तो आप मेरे इस तरीके से दो तरीके से बना के देखिए कि लच्छेदार पराठा कैसे बनता है। और क्रिस्पी क्रिस्पी पराठे देखिए कितना अच्छा बना है। तो चलिए इस रेसिपी को बनाते हैं। तो जिसके लिए एक कप गेहूं का आटा लेंगे, आधा छोटी चम्मच अजवाइन, आधा छोटी चम्मच नमक और एक चम्मच तेल डालेंगे। और इन सभी को हम अच्छे तरीके से मिक्स करते हुए थोड़ा-थोड़ा जैसे पानी ज़रूरत लगे थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर हम जैसे आटा गूँथते हैं उसी तरीके से मुलायम आटा लगा लेंगे। आटे को ज़्यादा सख्त नहीं गूँथेंगे। और यहाँ देखिए आटा गूँथ चुका है, तब इसे हम 10 मिनट रेस्ट देंगे। तब तक देखिए ये मेथी पत्ते हैं जिसे मैंने अच्छे तरीके से धोकर सारा पानी सुखाकर और इस तरीके से रफली काट लेंगे। आप इसी तरीके से सारे पानी सुखाकर ही ले, तब ये रेसिपी अच्छी बनेगी। फिर एक आटे की पेड़े लेंगे और इस तरीके से एक बड़ी सी रोटी बना लेंगे। रोटी आप पतली ही बनाएं, ज़्यादा मोटी रोटी ना बनाएं, जैसे नॉर्मल रोटी हम बनाते हैं उसी तरीके की पतली रोटी बनाएं। फिर इस पर हम कटे हुए लहसुन डालेंगे। अगर आप लहसुन नहीं खाते हैं तो आप स्किप कर दें, लेकिन अगर खाते हैं तो इसे ज़रूर रखें, बहुत टेस्टी बनता है। फिर इस पर चिली फ्लेक्स थोड़ा सा डाल देंगे और इस पर थोड़ा सा कटा हुआ धनिया पत्ता, सबको अच्छे तरीके से फैलाते हुए डालेंगे। और यहाँ पर जो मेथी पत्ते हैं उसको भी हम इस पर हम डालेंगे और इसे भी हम चारों तरफ फैलाते हुए डालेंगे ताकि कॉर्नर पर भी अच्छे तरीके से मेथी मेथी पत्ते फैले हुए रहे। तो अभी देखिए इसी तरीके से हम डाल दिए हैं। फिर एक चाकू की मदद से बीच में हम इस तरीके से कट लगा देंगे। और फिर देखिए इसे किस तरीके से हम मोड़ेंगे। इसे मैं दो तरीके से मोड़ना बताऊंगी, आपको जिस तरीके से सहूलियत लगे बनाइएगा। और देखिए इसी तरीके से इसे घुमाते हुए और मोड़ते हुए देखिए दबाते रहेंगे ताकि ये अच्छे से चिपक भी जाए। और ये देखिए कितना अच्छा ये तैयार है। और फिर इसे देखिए इस तरीके से चिपका देंगे और हाथ के सहायता से इसे चपटा कर देंगे। और इसे हाथ से चपटा करके थोड़ा सा आटे डालेंगे, इसमें सूखे आटे डालकर इसे डस्ट करेंगे और रोटी जैसे नॉर्मल रोटी बनाते हैं उस तरीके से हम बेल लेंगे। आप देख सकते हैं कितना आसान तरीके से बेलने में हो रहा है, कोई भी दिक्कत नहीं आएगी बेलने में। तो आप इस तरीके से रोटी को बना लें। और देख सकते हैं मेथी पत्ते भी कितना अच्छा भरे भरे हैं। तब चलिए अब दूसरे तरीके से बनाते हैं। अगर जो भी तरीका आपको पसंद आए उसी तरीके से बनाएं। तो जिसके लिए इसी तरीके से दो बड़ी रोटी बनाएंगे। और देख सकते हैं रोटी कितनी बड़ी बनानी है। इसी तरीके से एक रोटी और ये दो रोटी, दोनों रोटी बना लेंगे। और एक रोटी के ऊपर इसी तरीके से लहसुन को फैला देंगे।
और लहसुन को बारीक बारीक ही काटें या आप घिस कर भी ले सकते हैं। फिर डाल देंगे इस पर चिली फ्लेक्स और फिर इस पर कुछ कटे हुए धनिया पत्ता और सबको इसी तरीके से फैलाते हुए डालेंगे। और यहाँ देखिए फिर मेथी पत्ते को भी डाल देंगे। और आप अच्छे तरीके से भर भर के मेथी पत्ते को डालें। ये तेल में जब फ्राई होगा तो क्रिस्पी क्रिस्पी बहुत अच्छा टेस्ट आने वाला है। फिर देखिए दूसरी रोटी लेंगे और इसके ऊपर इसे चिपका देंगे और हाथ से इसे दबाते हुए थोड़ा सा आटे का डस्ट करेंगे और आटे का डस्ट करके इसे एक दो बार बेल लेंगे। और बेलने के बाद कोई चाकू हो या इस तरीके का पिज़्ज़ा कटर हो, इसे आप पतली पतली स्लाइस में काट लें। आपको जो इजी मेथड लगे आप उसे बनाएं। और इस तरीके से देखिए इसे मोड़ेंगे और पतली पतली मोड़ेंगे ताकि ये पराठे में लेयर्स बहुत अच्छे आएगी और सारे पत्ते अच्छे तरीके से पक जाए और क्रिस्पी बन जाए। तो फ्रेंड, आज से पहले आपने इस तरीके का पराठा तो नहीं बनाया होगा methi paratha, तो आप ज़रूर ट्राई करिए और मुझे बताइए। और देखिए एक इस तरीके से बना लेंगे, सारे को एक जगह ही नहीं मोड़ेंगे, नहीं तो बहुत बड़ी रोटी बन जाएगी और बेलना थोड़ा मुश्किल हो जाएगा। और इसी तरीके से देखिए मोड़ते हुए कितनी अच्छी लेयर्स आ गई है इसमें। और देखिए ये मुड़ चुकी है। तो फिर इसे हम देखिए हाथ से इस तरीके से चपटा कर देंगे। और आप देख सकते हैं कितना अच्छा लेयर वाले ये लोई दिख रही है। इसी तरीके से चपटा करेंगे, फिर थोड़ा सा आटे का डस्ट इस पर भी रखेंगे और लगाने के बाद इसे भी हम अच्छे तरीके से बेलेंगे। आप देखिएगा कितना अच्छा लेयर्स वाले देख ही रही है, लेयर वाले पराठे बनेंगे और हर लेयर में आपको मेथी का टेस्ट आने वाला है। और देखने में भी देखिए कितना अच्छा ग्रीन ग्रीन दिख रहा है। तो देखिए एक पराठा यहाँ बन चुका है। तब इसी तरीके से हम दूसरा पराठे को भी हम बना लेते हैं। और इस पराठे में कोई भी आपको सब्जी की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और यहाँ देखिए सारे पराठे हम बेल चुके हैं। और चलिए अब इसे हम फ्राई कर लेते हैं। तो फिर इसे हम तवे या इस तरीके का पैन लेंगे और एक तरफ से एक मिनट तक सिकने देंगे और फिर इसे हम पलट देंगे। और फिर दूसरी तरफ से भी एक से दो मिनट हम सिकने देंगे और फ्लेम मीडियम रखेंगे। और इस तरीके से तेल लगाते हुए क्रिस्पी क्रिस्पी पराठे हम सेक लेंगे। अब फ्लेम को मीडियम रखें तब क्रिस्पी क्रिस्पी पराठे अच्छे बनेंगे। और देख सकते हैं कितना अच्छा कलरफुल हमारा पराठा बना है। तो चलिए दूसरे तरी दूसरा पराठा भी अब सेक लेते हैं। तो इसी तरीके से हम सारे पराठे को बना लेंगे और क्रिस्पी क्रिस्पी ये मेथी पत्ते के पराठे तैयार है। और देखिए इसमें जब ये पत्ते फ्राई हो रहा है तो कितना अच्छा दिख रहा है। तो ये देखिए फ्रेंड, हमारे मेथी के लच्छे वाले पराठे बनके तैयार है।
और इसे आप चटनी हो, दही हो, अचार हो, किसी के साथ भी अच्छे लगेंगे, या तो ये ऐसे भी चाय के साथ बहुत टेस्टी लगता है। और आप देख सकते हैं कितना अच्छा ये पराठा है। तो इसे देखिए कितना अच्छा मुलायम है। तो चलिए फ्रेंड, आप भी अपने घरों में इस तरीके का लच्छे वाली methi ke parathe बनाएं। अभी मेथी बहुत अच्छे ताज़ी ताज़ी मिल रही है। तो फ्रेंड, वीडियो कैसी लगी मुझे ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब।